It's not a game, it's a rage thing.
Hello students, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में अपने पाठ मिर्च का मज़ा के प्रश्न उत्तर हल करेंगे। हम देखेंगे कि किस प्रकार से हमें प्रश्नों को समझना है और किस प्रकार से हमें उनका उत्तर देना है। आइए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। पहली हेडिंग है, कैसे समझाओगे। काबुली वाले को सब्जी बेचने वाली की भाषा अच्छी तरह समझ नहीं आती थी, इसलिए उसे अपनी बात समझाने में बड़ी मुश्किल हुई। चलो देखते हैं तुम अपनी बात बिना बोले अपने साथी को कैसे समझाते हो। नीचे लिखे वाक्य अलग-अलग पर्चियों में लिख लो। एक पर्ची उठाओ। अब यह बात तुम्हें अपने साथी को बिना कुछ बोले समझानी है। यह गेम तो आपने खेला होगा अपने स्कूल में। डैम सर, आज आप क्या करते हैं, पर्ची पर कुछ लिखते हैं और फिर दूसरी टीम को पर्ची को उठाना पड़ता है और देखना पड़ता है, फिर एक्शन करना पड़ता है और दूसरी टीम को बताना पड़ता है कि वह किस चीज़ का एक्शन कर रहा है। यहाँ पर कुछ सेंटेंस लिखे हैं, वाक्य लिखे हैं, उन्हें आपको पर्ची पर लिखना है, फिर अपने साथियों के साथ इस खेल को खेलना है। आइए उदाहरण के लिए कुछ वाक्य देखते हैं। पहला है, मुझे बहुत सर्दी लग रही है। आप किस प्रकार से एक्सप्रेशन करेंगे? आप इस प्रकार से एक्सप्रेशन कर सकते हैं। आइए दूसरा वाक्य देखते हैं, मेरे दांत में दर्द है। आप किस प्रकार से एक्सप्रेशन करेंगे? आप इस प्रकार से एक्सप्रेशन कर सकते हैं। एक और वाक्य देखते हैं, अरे ये तो बहुत कड़वा है। किस प्रकार से आपको एक्सप्रेशन करना है? आप इस प्रकार से एक्सप्रेशन कर सकते हैं। आप अलग-अलग तरीके से एक्सप्रेशन कर सकते हैं, भाव दे सकते हैं, फेस एक्सप्रेशन दे सकते हैं और इस खेल को स्वयं खेल सकते हैं अपने साथियों के साथ। आइए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है? सही सवाल। काबुली वाले ने कहा, अगर ये लाल चीज खाने की है तो मुझे भी दे दो। सब्जी बेचने वाली ने कहा, हाँ ये तो सब खाते हैं, ले लो। इस तरह बेचारा काबुली वाला मिर्च खा बैठा। तुम्हारे हिसाब से काबुली वाले को मिर्च देखने के बाद क्या पूछना चाहिए था? मेरे हिसाब से काबुली वाले को सब्जी बेचने वाली से पूछना चाहिए था कि क्या यह खाने की चीज है, इसका स्वाद कैसा होता है। आप इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं। हो सके तो आप अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में इस उत्तर को दीजिए। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपना अगला प्रश्न।
जल या जल। मैंने आपको बताया है कि जब कभी भी आप इस प्रकार का निशान देखेंगे तो इसका अर्थ क्या होता है, इन प्रश्नों का उत्तर आपको लिख कर देना है। क्या है इस प्रश्न में? मुंह सारा जल उठा और आंखों में जल भराया। यहां जल शब्द को दो अर्थों में इस्तेमाल किया गया है। एक जल का अर्थ क्या है? जलना, और एक जल का अर्थ है पानी। इसका मतलब क्या हुआ? शब्द एक ही है लेकिन अर्थ अलग-अलग है। इसी तरह नीचे दिए गए शब्दों के भी दो अर्थ हैं। इन शब्दों का इस्तेमाल करते हुए एक-एक वाक्य बनाओ, पर ध्यान रहे वाक्य में वह शब्द दो बार आना चाहिए, दोनों बार उस शब्द का मतलब अलग निकलना चाहिए, जैसे ऊपर दिए गए वाक्य में जल। अब आपको क्या करना है, नीचे दिए गए शब्दों से एक वाक्य बनाना है, उसमें दिया हुआ शब्द दो बार आए लेकिन उसका अर्थ दोनों बार अलग-अलग हो। आइए देखते हैं किस प्रकार से हम इन वाक्यों को बनाएंगे। पहला शब्द है हार। इसकी सहायता से वाक्य बनेगा, मेरी टीम मैच हार गई और दूसरी टीम ने जीत का हार पहना। पहले हार का अर्थ यहाँ पर क्या है? डिफीट, और दूसरे हार का अर्थ यहाँ पर है गार्लैंड, माला। हो सके तो आप इन अर्थों की सहायता से अपने वाक्यों को लिखें, इस वाक्य को कॉपी ना करें। इससे क्या होगा, आपकी हिंदी और अच्छी होगी। अगला शब्द क्या है? आना। क्या वाक्य बनेगा? दो आना लेकर जाना और जल्दी आना। पहले आने का अर्थ क्या है? पहला आना यहां पर है पुराने समय में चलने वाले रुपए से। पुराने समय में जो रुपए चलता था उसे हम क्या बोलते थे? आना। दूसरे आना का अर्थ यहां पर है कम। अब देखते हैं अगला शब्द उत्तर। इससे हम वाक्य बना सकते हैं, इस प्रश्न का उत्तर तुम्हें उत्तर दिशा में जाने पर मिलेगा। पहले उत्तर का अर्थ है आंसर और दूसरे उत्तर का अर्थ है नॉर्थ डायरेक्शन। ठीक है, अगला है फल। ताजा फल खाने का फल अच्छा होता है। यहां पर पहले फल का अर्थ फ्रूट और दूसरे फल का अर्थ रिजल्ट। मगर, मैं चिड़ियाघर में मगर देखना चाहता था मगर वहां नहीं दिखा। एक मगर का अर्थ यहां पर है क्रोकोडाइल और दूसरे मगर का अर्थ यहां पर है बट, बट माने लेकिन। अब है अगला पर। यहां पर बहुत से पक्षियों के पर बिखरे हुए हैं। एक पर का अर्थ यहां पर है फेदर और दूसरे पर का प्रयोग हम ऑन के लिए करते हैं। अब देखते हैं अगला प्रश्न जिसकी हेडिंग है छांटो।
कविता की वे पंक्तियां छांट कर लिखो जिनसे पता चलता है कि। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ पंक्तियां दी हैं, उन्हें आप पढ़िए और आपको यह पता लगाना है कि इन पंक्तियों का पता आपको कविता की किन पंक्तियों से लगता है। एग्जाम्पल के लिए पहली पंक्ति है, काबुली वाला कुछ शब्द अलग तरीके से बोलता था। अब आपको कैसे पता चला कि काबुली वाला कुछ अलग तरीके के शब्द बोलता है? हमें इस लाइन से पता चला, हमको दो तोल छीमियां फकत चार आने की, है ना। अब अगली पंक्ति क्या है, काबुली वाला कंजूस था। अब आपको यह कैसे पता चला? जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूं पैसा। अगला है, मिर्च बहुत तीखी थी। आपको कैसे पता चला? हमें पता चला मुंह सारा जल उठा और आंखों में जल भर आया। यह सारी पंक्तियां कहाँ से आ रही हैं? आपकी कविता से आ रही हैं। काबुली वाले को मिर्च के बारे में नहीं पता था। लाल लाल पतली छीमी हो चीज अगर खाने की। काबुली वाले को 25 पैसे की मिर्च चाहिए थी, तो हमको दो तोल छीमियां फकत चार आने की, तो हमको दो तोल छीमियां फकत चार आने की। इस पंक्ति से हमें यह पता चला कि काबुली वाले को 25 पैसे की मिर्च चाहिए थी। इस प्रकार से आपने इस प्रश्न को हल कर लिया। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है चार आना। चवन्नी मतलब चार आना, चार आना मतलब 25 पैसे, तो एक रुपए में कितने पैसे? आपको तो पता है कि एक रुपए में कितने पैसे होते हैं, 100 पैसे होते हैं। अब बताओ अठन्नी मतलब रिक्त स्थान आने। अब मैं आपको बताऊं कि पहले अठन्नी कहते किसको हैं? अठन्नी कहते हैं 50 पैसे को। अब 50 पैसे में कितने आने होंगे? अब यह मैथ का सवाल है। जब 25 पैसे में चार आने तो 50 पैसे में कितने आने? 25 प्लस 25 50, इसलिए चवन्नी प्लस चवन्नी क्या बन जाएगी? अठन्नी। तो क्या हुआ? चार आना प्लस चार आना इज इक्वल टू आठ आना। तब क्या हो जाएगा यहाँ पर? अठन्नी मतलब आठ आने, क्योंकि दो पच्चीस पैसे जोड़ने पर पचास पैसे बनेंगे, तो दो चार आने जोड़ने पर कितने आने बनेंगे? आठ आने बनेंगे। इकन्नी मतलब आना। अब इकन्नी क्या होती है? इकन्नी होती है एक आना। इस प्रकार से होती थी इकन्नी। तो यहां पर हम क्या भरेंगे? एक आना। दुवन्नी क्या होती है? दुवन्नी होती थी दो आना। दुवन्नी मतलब दो आने। इस प्रकार से आपको यह रिक्त स्थान भरने हैं। मैंने आपको दिखाए कि किस प्रकार से सिक्के पुराने समय में चलते थे। हो सके तो आप अपने घर में ढूंढिएगा, क्या पता आपके घर में ये सिक्के रखे हों। अब अगला प्रश्न क्या है, तुम कैसे पूछोगे? तुम बाजार गए, दुकानों में बहुत सी चीजें रखी हैं, तुम्हें दूर से ही अपनी मनपसंद चीज का दाम पता करना है, पर तुम्हें उस चीज का नाम नहीं पता। अब दुकानदार से दाम कैसे पूछोगे? हम इशारों से दाम पूछेंगे। जैसे वह दूर रखा फल जो पीले रंग का है वह कितने रुपए में है, उसका दाम क्या है, इस प्रकार से हम इशारों में दाम पता करेंगे। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला प्रश्न, बातचीत के लिए। काबुली वाले ने मिर्च को स्वादिष्ट फल क्यों समझ लिया? इसका उत्तर है, काबुली वाले ने कभी लाल मिर्च देखी नहीं थी और उसे लाल मिर्च देखने में स्वादिष्ट लग रही थी, इसलिए उसने मिर्च को स्वादिष्ट फल समझ लिया। अगला प्रश्न है, सब्जी बेचने वाली ने क्या सोचकर उसे झोली भर मिर्च दी होगी? इसका उत्तर होगा, सब्जी बेचने वाली को पहले तो काबुली वाले की बात ही समझ में नहीं आई होगी और उसे लगा होगा कि इसे लाल मिर्च ही चाहिए होगी, तभी उसने काबुली वाले को झोली भर मिर्च दे दी होगी। अब अगला प्रश्न है, सारी मिर्चें खाने के बाद काबुली वाले की क्या हालत हुई होगी? यह तो बहुत ही मजेदार प्रश्न है, इसका उत्तर आप अपनी भाषा में दीजिएगा। सारी मिर्चें खाने के बाद उसकी हालत बहुत खराब हो गई होगी, उसका गला जल रहा होगा, आंख से आंसू निकल रहे होंगे और साथ में सीसी करके रो रहा होगा। अगला प्रश्न है, अगले दिन सब्जी वाली टमाटर बेच रही थी, क्या काबुली वाले ने टमाटर खाया होगा? अब आप बताइए क्या किया होगा उसने? अगले दिन काबुली वाले ने टमाटर नहीं खरीदे होंगे क्योंकि वह डर गया होगा कि पता नहीं इसका स्वाद कैसा हो। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न की हेडिंग है आगे पीछे। कुजड़िन से बोला बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझाकर। इस पंक्ति को ऐसे भी लिख सकते हैं, बेचारा ज्यों त्यों कुछ समझाकर कुंजड़िन से बोला। अब इसी तरह इन पंक्तियों को फिर से लिखो। अब आपको क्या करना है, शब्दों का हेर फेर करके आपको वाक्य को एक नए तरीके से लिखना है। आइए लिखते हैं, हमको दो तोल छीमियां फकत चार आने की। इसे हम लिख सकते हैं, हमको फकत चार आने की छीमियां तोल दो।
वह खाता ही रहा मिर्च की छीमी को सिसियाते। वह मिर्च की छीमी को सिसियाते ही खाता रहा। अगला वाक्य है, जा तू अपनी राह सिपाही, मैं खाता हूँ पैसा। तू अपनी राह जा सिपाही, मैं पैसा खाता हूँ। एक काबुली वाले की कहते हैं लोग कहानी। लोग एक काबुली वाले की कहानी कहते हैं। आप इस प्रकार से इन वाक्यों को अपने अनुसार भी लिख सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अगला प्रश्न। कविता करो, अपने मन से बनाकर एक कविता यहाँ लिखो। यह तो बहुत ही सुंदर प्रश्न है, क्रिएटिव राइटिंग वाला। अब आपको क्या करना है, एक सुंदर सी कविता जो आपको आती हो उस कविता को आप अपनी कॉपी पर लिखिए। बहुत ढेर सारी कविता आपको मालूम है, हमें पता है आप बहुत ही स्मार्ट हो और आप बहुत अच्छी अच्छी कविता बना सकते हो। तो इस प्रश्न को आप स्वयं हल करो। अब बढ़ते हैं आगे और देखते हैं अपना आखिरी प्रश्न। मुंह में पानी। लाल लाल मिर्च देखकर काबुली वाले के मुंह में पानी आ गया। तुम्हारे मुंह में किन चीज़ों को देखकर या सोचकर पानी आ जाता है? अब आपको लिखना है कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको देखकर आपके मुंह में पानी आ जाता है, आपका मन उनको खाने को करने लगता है। यहाँ पर कुछ चीज़ों के मैं नाम लिख रहा हूँ। पानी पूरी, केक, आइसक्रीम, बची हुई तीन चीज़ें आप अपने अनुसार लिखिए। हो सके तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। यह था हमारा अभ्यास मिर्च का मज़ा का। कैसे लगे आपको प्रश्न उत्तर जरूर बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट है तो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। आज के लिए इतना ही। Bye bye students.